हेलो दोस्तों, आज हम कक्षा 9 के प्रश्नावली 2.3 के क्वेश्चन नंबर 1 को करने जा रहे हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 पढ़िए आप थोड़ा अच्छे से, ठीक है। तो क्या है, x cube plus three x square plus three x, ठीक है, प्लस वन को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इसमें भागफल ज्ञात नहीं करना, केवल शेषफल ज्ञात करना है। तो ये जो आपको ये दिए हैं रैखिक बहुपद, इन इनसे क्या करना है, आपको भाग देना है इसमें और आपको शेषफल ज्ञात करना है। तो दोस्तों हमने क्या पढ़ा अभी, शेषफल प्रमेय पढ़ा है दोस्तों, ठीक है ना। तो हम शेषफल प्रमेय का यूज करके यहाँ पास इन सभी का हम शेषफल ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो शेषफल प्रमेय वाला अगर वीडियो आपको नहीं देख, आपने नहीं देखा तो जल्दी से वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। और फिर ये करने में तो मजा आएगा, ठीक है। तो इसमें मैं पहले क्वेश्चन बताऊंगा कि शेषफल प्रमेय कैसे यूज करते हैं, ठीक है। और अगर आपको जानना है कि क्या होता है तो आप वीडियो में जा सकते हैं शेषफल प्रमेय वाले, ठीक है। तो चलिए हल करते तो वैसे ही आपसे बन जाएगा क्योंकि इतना सरल बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए हल करते हैं। तो दोस्तों हमारे पास पहला है रैखिक बहुपद x प्लस वन से भाग देना है इस पूरे बहुपद को, ठीक है। तो यहाँ हम लिख लेते हैं हल, पहले को हल करते हैं, ठीक है। हल पहला करते हैं। अपने पास पी एक्स क्या है दोस्तों, ये ये बहुपद है, ठीक है ना। इस रैखिक बहु इस बहुपद को किससे, इस रैखिक बहुपद से भाग देना है, ठीक है। तो ये क्या है, x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है, ये है अपने पास। और हमसे किस रैखिक बहुपद से, इस रैखिक बहुपद से भाग देना है, ठीक है। तो जी एक्स इक्वल क्या लिखेंगे, एक्स प्लस वन, ठीक है, ये हो गया। अब दोस्तों हमको शेषफल प्रमेय, केवल शेषफल ज्ञात करना है, भागफल ज्ञात नहीं करना, तो शेषफल निकालेंगे। तो केवल शेषफल निकालने के लिए हम शेषफल प्रमेय का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ जी एक्स को क्या करते हैं दोस्तों, शेषफल प्रमेय निकालने के लिए जी एक्स को हम जीरो कर देते हैं, तो ये हमें एक्स का वैल्यू मिल जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन, ठीक है। ये हमने कर दिया जी एक्स को जीरो। अब एक्स का वैल्यू क्या, वैल्यू क्या होगा दोस्तों, वन है इधर, तो वन को इधर पक्षांतर कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, प्लस वन है तो, ठीक है। और ये माइनस वन हो गया, ठीक है, और ये एक्स, ठीक है। तो एक्स का हमें मान मिल गया, ठीक है। और अब हम इस बहुपद में, ये बहुपद में हम क्या करेंगे, एक्स का मान रख देंगे, ठीक है। तो इस पे हम एक्स का मान रखते हैं, ठीक है। तो ये p है और यहाँ पास x है ना, तो यहाँ केवल x का मान रख दो, तो ये माइनस वन रख दीजिए, और ये माइनस वन का क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा, प्लस थ्री, और ये माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस थ्री, और ये माइनस वन, और ये प्लस वन, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ p माइनस वन कितना आपको आया, ये अगर माइनस वन का क्यूब करते हैं तो ये माइनस वन ही आएगा, माइनस वन का तीन बार गुणा कर लीजिएगा, ठीक है। और प्लस माइनस वन का स्क्वायर करते हैं तो वन आएगा, और वन का गुणा तीन से करते हैं तो थ्री आएगा, ठीक है। और ये माइनस वो प्लस थ्री का माइनस वन से गुणा करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, और ये प्लस वन, ठीक है। अब अब देखिए ये क्या है, प्लस थ्री है और ये माइनस थ्री है, तो ये क्या हो रहा, कैंसिल हो रहा, ठीक है। और अब क्या, ये माइनस वन है और ये प्लस वन है, ठीक है, तो ये भी कैंसिल हो रहा, तो p माइनस वन आपको शेषफल क्या मिला, जीरो मिला, है ना, p माइनस वन आपको शेषफल जीरो मिला, ठीक है। तो दोस्तों हमने ये पहला कर लिया, ठीक है। अब हमको दूसरा करना है, ये वाला x minus one by two. तो दोस्तों पी एक्स यही रहेगा, जी एक्स अपना चेंज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पास जी एक्स चेंज कर लेना है, यहाँ हो जाएगा x minus one by two, ठीक है ना। और फिर सेम यही करना है आपको, ठीक है। तो पहले अपने से करिए, फिर इसके बाद वीडियो देखिए, ठीक है। तो चलिए हम करते जाते हैं, वीडियो पॉज कर लीजिए और अपने से करिए, फिर इसके बाद आप करिए, ठीक है ना। तो चलिए हम करते हैं। तो हल दूसरा है, पी एक्स वही रहेगा, है ना, तो पहले का दूसरा, तो पी एक्स क्या है अपना, यहाँ हम पी एक्स वही लिखेंगे, x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। हमें केवल क्या जी एक्स चेंज करना है, उसकी जगह क्या रखना है, x minus one by two, ठीक है, ये रहा। अब क्या करना है दोस्तों आपको, हम लोगों को बस वही करना है जो हमने पहले किया था। यहाँ क्या किया था, जी एक्स को जीरो रख दिया था, तो यहाँ हम जीरो रख देते हैं, तो हमारे पास क्या है, x minus one by two, है ना, zero equal one minus one by two. हमें एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, तो माइनस वन बाई टू को इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस वन बाई टू हो जाएगा, है ना। तो ये क्या हो जाएगा, one by two plus one by two हो जाएगा, है ना। एक्स इक्वल क्या मिलेगा, वन बाई टू मिलेगा। अब हमें एक्स का मान मिल गया। अब हम क्या करेंगे, जहाँ जहाँ हमारा ये क्या है, आ, एक सेकंड, हम्म, तो जहाँ जहाँ हमारा पी एक्स है वहाँ एक्स का मान रख देंगे वन बाई टू, तो पी वन बाई टू, ठीक है, प्लस ए इक्वल सॉरी यहाँ वन बाई टू का क्यूब, ठीक है, प्लस थ्री वन बाई टू का स्क्वायर, वन बाई टू का square plus three one by two, ठीक है, प्लस क्या आएगा यहाँ पास, प्लस वन, ठीक है, ये। अब दोस्तों देखिए आप यहाँ पास इसको हल करते हैं, ये पी वन बाई टू है, ठीक है। अब वन बाई टू का क्यूब करेंगे तो क्या होगा, पहले तो वन का क्यूब कर लीजिए, वन का क्यूब क्या होगा, वन होगा। टू का क्यूब करेंगे तो क्या होगा, टू का यानी दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है, ये होगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, यही होगा, ठीक है। प्लस अब किसका, वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा और टू का स्क्वायर करेंगे चार होगा, ठीक है। और वन का गुणा तीन के साथ करेंगे तो क्या होगा, तीन हो जाएगा, और ये नीचे क्या आएगा, चार आएगा, चार का स्क्वायर कर रहे हैं, ठीक है, ये होगा। प्लस तीन का गुणा एक से करिए तो तीन हो जाएगा और ये बटे में दो है, ठीक है, और ये प्लस वन, ठीक है, ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ देखिए, ध्यान से देखिएगा, अब इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, हल करने के लिए आगे एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो P one by two equal क्या हो जाएगा, एलसीएम क्या आएगा दोस्तों, आठ आएगा ना एलसीएम, ले लीजिएगा, ठीक है। तो एलसीएम लेने आता चाहिए नहीं, सर्च कर लीजिए यूट्यूब पे मिल जाएगा कैसे लेते हैं। अगर नहीं बनता तो comment में लिखिए, मैं अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तो ये एट है, ठीक है। और अब देखिए, अब आठ का आठ से भाग होगा तो एक होगा, और एक का गुणा हम करते हैं किससे, एक से, ठीक है। और अब क्या करिए, आठ में चार का भाग दीजिए तो क्या आएगा, चार दूनी आठ, दो आया ना। अब दो का गुणा किससे करिए, तीन से, तो दो तिहाई छः, ठीक है। दो का मतलब दो का भाग किसमें, आठ में दीजिए, और भाग देने पर क्या आएगा, दो चौको आठ, है ना, चार आया ना। अब चार का गुणा तीन से, चार तिया बारह, ठीक है। और अब यहाँ कुछ नहीं है तो एक है, एक का भाग आठ से देंगे तो आठ आएगा, आठ का गुणा एक से करेंगे क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जोड़िए, ठीक है, तो बारह छः अठारह, ठीक है, और अठारह एक उन्नीस, उन्नीस उन्नीस आठ सत्ताईस, ठीक है, सत्ताईस बटे आठ आ गया, ठीक है। ये हमारा पी वन बाई टू आया और यही हमारा शेषफल है, ठीक है, यही हमारा क्या है, शेषफल है, ठीक है, ये रहा। तो ऐसा आसान है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट करते हैं इसका तीसरा। तो तीसरा हम इस पे करते हैं, ठीक है। हमारे पास पी एक्स क्या है, वही होगा, ठीक है। तो पी एक्स क्या होगा अपने पास, वही होगा, क्या है, x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। और हमारा जी एक्स इस बार क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, जिससे भाग देना है भाई सब रैखिक बहुपद है ना। इस बार क्या है, तीसरे का एक्स है, ठीक है, यहाँ हल थ्री लिख दें, हल तीसरा, ठीक है, ये हो गया। तो देखो अब हमें क्या करना पड़ता है, जीरो करना पड़ता है जी एक्स को, ठीक है। तो यहाँ हम कर दिए जीरो, एक्स का मान हमें क्या मिल गया, जीरो मिल गया, ठीक है। अब जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ क्या कर देंगे, जीरो रख देंगे, ठीक है। तो ये जीरो और ये जीरो का क्यूब, ठीक है, प्लस थ्री और ये जीरो का स्क्वायर प्लस थ्री, ये जीरो और ये प्लस वन, ठीक है। ये हो जाएगा पी जीरो क्या आएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, जीरो का गुणा इससे होगा तो, और फिर ये क्या हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, इसका गुणा होगा तो जीरो हो जाएगा, ठीक है, और ये बचा वन, ठीक है। तो ये हमारा पी जीरो कितना आ गया, वन आ गया। शेषफल इसका क्या होगा, यही होगा, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, इसका चौथा कर लेते हैं। चौथा क्या है, तो हमारा पी एक्स क्या रहेगा, हल फोर, ठीक है। तो पी एक्स वही रहेगा अपने पास, है ना, पी एक्स इक्वल क्या, x cube plus three x square plus three x plus one, ठीक है। पी एक्स तो वही रहेगा, जी एक्स चेंज हो जाएगा, क्या इस बार जी एक्स, एक्स प्लस पाई है, है ना, तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स प्लस पाई, ठीक है। तो ये हो गया पाई। अब क्या करते हैं इसको, जी एक्स को जीरो करते हैं, जैसा कि आपको पता है एक्स प्लस पाई, हमें तो एक्स का मान चाहिए, बाकी दुनियादारी नहीं चाहिए, ठीक है। तो पाई को इधर कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस पाई हो जाएगा, ठीक है। और ये एक्स एक्स इक्वल कितना आ गया, माइनस पाई, है ना। अब देखो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ क्या रखेंगे, माइनस पाई, ठीक है। तो यहाँ हम रखते हैं माइनस पाई, तो ये हो जाएगा माइनस पाई, यहाँ पास क्या होगा, माइनस पाई का क्यूब, ठीक है, ये होगा minus pi cube plus three, और ये माइनस पाई का स्क्वायर, ठीक है, प्लस थ्री, और यहाँ पास माइनस पाई और ये प्लस वन, ठीक है। अब देखो यहाँ माइनस का स्क्वायर, माइनस का क्यूब करोगे तो माइनस आएगा, और पाई क्यूब करोगे तो पाई क्यूब आएगा, ठीक है, प्लस यहाँ माइनस का स्क्वायर करोगे तो प्लस आएगा, और यहाँ पाई का स्क्वायर करोगे तो पाई आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्या, और तीन का गुणा करो तो थ्री पाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, तो थ्री पाई स्क्वायर, ठीक, प्लस यहाँ इससे इसका इससे गुणा करोगे माइनस पाई का प्लस से, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री पाई हो जाएगा, ठीक है, ये माइनस हो जाएगा, माइनस थ्री पाई और ये प्लस वन, ठीक है। तो इसके और आगे हल कर सकते हैं, नहीं, तो हमारा शेषफल क्या होगा, यही होगा माइनस पी पाई का, ठीक है। तो हमारा शेषफल क्या है इसमें यही होगा, ठीक है, ये रहा। चलिए और अब हम करते हैं किसको, पांचवा, ठीक है। तो इस पर यही पास करें, इतने में आ जाएगा। हम्म तो पी एक्स क्या रहेगा अपने पास, यही रहेगा हल फिफ्थ, ठीक है। पी एक्स अपने पास यही रहेगा, क्या है भाई साहब पी एक्स, हाँ यही तो लिखा है, x cube plus three x square plus three x plus five, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पास जी एक्स क्या है, फाइव प्लस टू एक्स, तो इसको हम क्या कर लेते हैं, अवरोही क्रम में लिख लेते हैं, ठीक है। तो जी एक्स को हम अवरोही क्रम में लिख लेते हैं, मतलब इसके घटते घात में, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस फाइव, ठीक है। घात जो है घट रही नहीं, यहाँ वन है तो यहाँ जीरो है, ठीक है ना, तो घटते घात में हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम क्या करते हैं, जी एक्स को जीरो करते हैं और ये टू एक्स प्लस फाइव है, ठीक है। अब देखो यहाँ पास हमें एक्स का मान चाहिए ना, तो पहले पाँच को इधर पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस फाइव हो जाएगा, हमें क्या मिला टू एक्स, ठीक है। अब हमें एक्स का केवल चाहिए, यहाँ पास टू एक्स का वैल्यू मिल रहा, तो एक्स ये क्या इसके गुणे में है, तो इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टू हो जाएगा, ठीक है ये। और एक्स इक्वल हमें क्या मिला, माइनस फाइव बाई टू, ठीक है। अब यहीं पास हम हल करते हैं साइड में। अब जहाँ जहाँ अपने पास क्या है एक्स है वहाँ रखेंगे माइनस फाइव बाई टू, तो पी और ये माइनस फाइव बाई टू, ठीक है, इक्वल ये क्या हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू का क्यूब, ठीक है, और प्लस थ्री है और ये माइनस फाइव बाई टू का स्क्वायर, ठीक है, प्लस थ्री है, यहाँ क्या हो जाएगा minus five by two minus five by two, और यहाँ पास प्लस क्या है, प्लस वन है, सॉरी ये पी एक्स अपना थ्री एक्स प्लस वन, ठीक है, यहाँ वन है, फाइव नहीं, हाँ तो प्लस वन, ठीक है, ये हो गया। अब इसको हल करते हैं, तो क्या हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टू, ठीक है। अब इसको हल आगे करते हैं, चलिए हल करते हैं। तो ये माइनस फाइव का क्यूब करेंगे तो क्या आएगा, ठीक है, तो पचम पच्चीस, पच्चीस पच्चीस हमें एक सौ पच्चीस, ठीक है, तो ये माइनस एक सौ पच्चीस आएगा, ठीक है। और इसका करेंगे दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है, ये इक्वल लगा दीजिएगा, ठीक है, ये हो गया। और यहाँ पास इसका करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे पचम पच्चीस और ये प्लस पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस या पचहत्तर, ठीक है, ये क्या होगा पचहत्तर बटे क्या दो दूनी चार, इसका दो बार करेंगे ना, ठीक है। और यहाँ पास प्लस माइनस हो जाएगा, हाँ माइनस पंद्रह बटे दो, ठीक है, माइनस पंद्रह बटे और दो, और ये प्लस वन चल ही रहा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सभी का एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो एलसीएम लेते हैं हम, इधर देखिए यहाँ पास हम एलसीएम ले रहे हैं, ठीक है, p minus five by two equal क्या है, इसको यहाँ पास एक बार लिख दे रहा, माइनस एक सौ पच्चीस बटे आठ, ठीक है, और ये प्लस क्या है पचहत्तर, पच्चीस या पचहत्तर है ना, ये बहत्तर लिख दिया यहाँ पास, पचहत्तर होगा, ठीक है, पचहत्तर प्लस पचहत्तर, पचहत्तर बटे चार, और ये माइनस पंद्रह बटे दो और ये प्लस वन, ठीक है, ये अपने पास इसका एलसीएम लेते हैं तो कितना एलसीएम आएगा, एलसीएम तो आठ आएगा, ठीक है, ये माइनस एक सौ पच्चीस होगा, और यहाँ पास क्या प्लस पचहत्तर, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ए, ए, आठ में चार का भाग दीजिए तो चार दूनी आठ और पचहत्तर का दो से गुणा कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पास हम क्या करते हैं, पचहत्तर दूनी क्या होता है, आ, अपने पास पचहत्तर दूनी एक सौ पचास होता है, है ना, एक सौ पचास, ठीक है। और ये और इसका अगर हम क्या करें तो चौको आठ, ठीक है, चार का पंद्रह से गुणा कर दीजिए तो पंद्रह चौको साठ, ये माइनस साठ हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा प्लस एट हो जाएगा ना, यहाँ पास क्या हो जाएगा प्लस एट, ठीक है, तो एक सेकंड, हम्म, तो ये प्लस एट हो जाएगा, ठीक है। ये अब इसको हल करिए तो एक सौ पचास, ठीक है, एक सौ पचास में एक सौ पच्चीस का कितना हुआ हमारा पच्चीस हुआ, ठीक है, और यहाँ पच्चीस और आठ कितना होता है दोस्तों, पच्चीस और आठ कितना होता है तैतीस, है ना, और साठ में क्या कर दीजिए, साठ में तैतीस घटा दीजिए, ठीक है। तो यहाँ हम क्या कर देते हैं, साठ में तैतीस घटा देते हैं तो हमारे पास यहाँ माइनस सत्ताईस आएगा लगभग, तो ये माइनस सत्ताईस ही आएगा, ठीक है, माइनस सत्ताईस बटे आठ, ठीक है। तो ये हमारा आया p minus five by two, ठीक है, p minus five by two, ठीक है। तो ये रहा इसका हल। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी और ये हमारा कंप्लीट हो चुका है ना। तो क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो चुका है, ये रहा हल, वीडियो पॉज करके लिख लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर। अगर वीडियो अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करिए, ठीक है।